आप Excel में Running Total कैसे Calculate कर सकते हैं जैसे कि मैं यहां हमने मन्त दे लिया मन्त और मन्त के बाद यह हमारे product के sales है और यहां पर हमने Total Add किया हुआ और यहां पर हमने Heart Total कर लिया यहां पर मैं Jamf App यहां देखता हूँ दिसमबर तर और राइन बिटिनिंग की मदद से हम यहां पर कुछ numbers आला देते हैं और फिर इसको हम यहां तक drag कर देते हैं अब मैं यहां पर Sum का formula लगाके इसको यहां यहां पर कुमिलिटिव टोटल चाहिए कि जन्वरी में कितना टोटल था तो जन्वरी में तो फ्रवरी में तो फ्रवरी में जो है टोटल हुआ जन्वरी प्लस आ गया है तो नीचे तक drag करेंगे तो यह हमारा टोटल दीचाहिए यह तो हुआ हमने क्या कर दिया इसको दो तरीके हैं परा तरीका है कि हमने एक्वल प्रेस किया और पहले मंद का टोटल को सेलेक्ट कर लिया फिर नीचे हमने क्या किया कि दूसरे मंद का टोटल प्लस आ टोटल हमने सेलेक्ट कर लिया उप्रवाल है फिर इसको नीचे तक drag कर दिया तो यह हमारा टोटल आ गया लेकि एक और तरीका इसका आता है वो होता है कि सम का कि सम हमने लिया F2 से F2 धान लेखेगा हमने क्या किया F2 से F2 और हमने पहले वाले F2 को F4 से freeze कर दिया और फिर इसको नीचे के तरफ ड्रैक किया इसमें क्या हुआ यह आपका F2 से F3 कोईकि हमने पहले वाले को freeze किया दूसरे वाले को छोड़ दिया तो जब इसको नीचे द्रैक किया तो F2 से F3 हो गया यहां F2 से F4 हो गया जैसे से नीचे के तरफ बढ़ा उस तरह से वह अपना value को increase करते हुए यहां पर आपका total देटे चलाएं और यह method हम आगे भी यूज करेंगे यह total करना आपको हम नहीं सिखा रहे हैं बट इसकी जो method है इसको हम आगे count if में, max में बहुत सार जगोर पे यूज करेंगे बहुत सार आपको हम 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 आप लेकिन इस तरह के चीज़े यूज़ कर सकते हैं अपने अफिस्टाइब